हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति। आज की चर्चा चर्चा है खास। आप, हम बात करें इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका खेले जाने वाला मैच, टेस्ट मैच, जिसके बारे में बहुत सारी खबरें आ रही हैं। सबसे पहले तो ईशान किशन, जो इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका खेले जाने वाले टेस्ट से अपना नाम वापस लेकर इंडिया वापस लौट गए एकदम से। सुनकर सब हैरान हैं। पहले तो ईशान किशन ने अपने व्यक्तिगत कारण बताए और बीसीसीआई ने एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन बाद में बहुत सारी खबरें सामने आ रही हैं। सुनकर आप भी हो जाएँगे हैरान। लेकिन उनकी जगह रिप्लेस कर दिया गया के एस भरत को, और के एस भरत अब खेल रहे हैं ईशान किशन की जगह पर। लेकिन एक खबर और आई, मोहम्मद शमी जो एक टेस्ट पास नहीं कर पाए, नेशन टेस्ट है कोई, वो पास नहीं कर पाए, जिसके कारण भी उन्हें टेस्ट मैच से बाहर रखा गया। ये भी लगा कि कुछ सामान्य सी बात है, लेकिन एक नाम और उभर कर सामने आया। फैंस हो जाएँगे हैरान कि दीपक चहल। जी हाँ, बिल्कुल सही समझा आपने, दीपक चहल एक ऐसा प्लेयर है जो बहुत ही मंजा हुआ है, लेकिन वो भी अपना टेस्ट मैच से बाहर हो रहा है और वो अपना नाम वापस लेने की बात कर रहा है। लगता है कुछ तो झोल है, कुछ तो गड़बड़ चल रही है टेस्ट मैच में इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका में, क्योंकि एक वीडियो भी बीच में वायरल हुआ था जब सूर्य कुमार यादव अर्शदीप सिंह को डांटते हुए नजर आ रहे थे। तब तो लग रहा था शायद कुछ व्यक्तिगत कारण होगा या फिर कुछ छोटी मोटी बात होगी, लेकिन लगता है कुछ तो गड़बड़ चल ही रही है। खैर, ये आने वाली बातें तो सामने नजर आई जाएंगी। खेल से जुड़े, हमसे जुड़े, हम आपको मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।